नमस्कार दोस्तों, अगर आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर TGT PGT का विकल्प तलाश रहे हैं तो ये प्लेटफॉर्म आपके लिए बिल्कुल सही है। हम लोग यहाँ पर TGT और PGT की मुफ्त क्लासेस देने जा रहे हैं। जैसा कि आप लोगों ने इस चैनल पर ट्यून किया है तो ये मैथ्स की TGT के लिए यहाँ पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं और आप लोगों को डे बाय डे पूरे सिलेबस के अनुरूप यहाँ पर वीडियो आपकी तैयारी के लिए यहाँ पर डाला जाएगा। तो ये पहली वीडियो है और आज हम लोग यहाँ पर TGT MATHS के बारे सिलेबस के बारे में यहाँ पर समझने वाले हैं। तो अगर TGT MATHS के सिलेबस की बात की जाए तो सबसे पहले पाठ्यक्रम को हम जान लेंगे और पाठ्यक्रम को जानने के बाद इसकी डे बाय डे सिलेबस के अनुरूप यहाँ पर हम तैयारी शुरू कर सकेंगे और आपको बेहतर से बेहतर क्लासेस मिल पाएंगी और आपको प्रैक्टिस भी यहाँ पर कराया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आज के सिलेबस को हम यहाँ पर समझते हैं। सबसे पहले सिलेबस, चूँकि सिलेबस के अनुरूप अगर हम तैयारी करते हैं तो कोई चीज़ हमारा कोई टॉपिक छूटने नहीं पाता है। तो अगर हम बात करें तो कुल यूनिटों की अगर हम बात करें तो कुल 12 यूनिट में इसको डिवाइड किया गया है। जो मैथ्स का सिलेबस है ये आपका 12 यूनिट में आपको डिवाइड किया गया है, ठीक है। और बारहों यूनिट वो कौन कौन सी हैं इस पर हम चर्चा कर लेते हैं। अगर हम सबसे पहले बात करें कि पहला यूनिट क्या है तो पहला यूनिट आपका जिसको आप लोग अंक गणित कहते हो, ठीक है, व्यवहारिक गणित भी कहते हो, ठीक है, व्यवहारिक गणित भी कहते हो और साथ साथ इसको अंक गणित के नाम से आप लोग जानते हो। कंपटीशन लेवल पे ये आपकी तैयारी बहुत ज़्यादा आता है तो इसको अरिथमेटिक नाम दिया गया है। कॉमर्शियल मैथ्स भी इसको कुछ लोग कहते हैं। दूसरे अगर हम इस सिलेबस की बात करें जो सेकंड यूनिट होगा हमारा, ठीक है, ये मैं आप लोगों को पहले यूनिट के बारे में चर्चा कर रहा हूँ, फिर यूनिट के हम लोग अंदर घुसेंगे और वहाँ पर हम लोग उसके जो यूनिट के अंतर्गत जो चैप्टर्स है उनके बारे में हम लोग बात करेंगे, जो टॉपिक्स है उनके बारे में बात करेंगे। तो अभी पहले ऊपर ऊपर हम लोग जानते हैं कि कौन कौन जो बारहों यूनिट कौन से हैं जिनकी तैयारी हमें करनी है। तो व्यवहारिक गणित आपका अंक गणित हो गया। दूसरा आपका जो है सांख्यिकी, ये भी आपकी कॉमर्शियल मैथ ही है, लेकिन क्लास टेंथ में आपको याद होगा ये आपका था, ठीक है, स्टैटिस्टिक्स टिक्स, ठीक है, आपकी सांख्यिकी, इसको सांख्यिकी के रूप में इसको जाना जाता है, ठीक है, जिसमें बारंबारता, बंटन, ये सारी चीज़ें आप लोग पढ़ते हो। अगर तीसरी टॉपिक की बात किया जाए तो ये आपका अलजेब्रा है, ठीक है, अलजेब्रा को हिंदी में क्या कहते हैं, बीजगणित है, ठीक है। तो बीजगणित का टॉपिक है और ये काफ़ी लंबा टॉपिक है, इसको दो यूनिट में पार्ट करके हम लोग पढ़ेंगे। अगर चौथी यूनिट की बात करें तो आपका set, sets and group theory, sets and group theory, जिसको हम लोग हिंदी में अगर बात करें तो सेट्स का मतलब होता है समुच्चय, समुच्चय एवं ग्रुप थियरी का मतलब होता है समूह सिद्धांत, समुच्चय एवं समूह सिद्धांत, ठीक है। और अगर हम पांचवें यूनिट की बात करें तो ये आपका हो जाएगा रियल एनालिसिस। आप लोगों ने बीएससी में इसको पढ़ा होगा, रियल एनालिसिस, जिसको वास्तविक विश्लेषण कहा जाता है, ठीक है। मैथमेटिक्स में हिंदी और इंग्लिश का कोई खास मतलब नहीं है, टॉपिक हिंदी या इंग्लिश में ज़रूर हो सकते हैं, बाकी पढ़ाई आपको जो करनी है वो आपको एक ही लैंग्वेज में करनी है और वो आपको हर जगह सेम ही मिलती है, ठीक है। तो ये आपका पांचवी यूनिट हो जाएगी, जिसको वास्तविक विश्लेषण के नाम से आप लोग जानते हो, ठीक है। छठवें यूनिट की अगर हम बात करें तो हमारा जो छठवां यूनिट होगा, सिक्स यूनिट, वो आपका कैलकुलस, जो कि क्लास ट्वेल्थ में आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर सिक्स यूनिट हम देख लेते हैं, कैलकुलस, ठीक है। कैलकुलस को हिंदी इंग्लिश में कैलकुलस ही कहा जाता है, जैसे कि आप लोग जान रहे हैं, और इसके अंदर भी जो टॉपिक्स होंगे वो उस पर हम लोग अभी बाद में चर्चा करेंगे। अगर सातवें यूनिट की बात की जाए तो सातवीं यूनिट हमारी हो जाएगी ट्रिग्नोमेट्री, ठीक है, जिसको आप लोग त्रिकोणमिति कहते हो। बड़ा ही मज़ेदार टॉपिक है और परीक्षाओं में प्रमुखता से इसके क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाते हैं। इसमें भी कुछ टॉपिक्स हैं, उसके बारे में हम लोग बाद में चर्चा करेंगे। आठवीं यूनिट की अगर हम बात करें तो आठवीं यूनिट जो हमारी होगी आपका कैलकुलस हो गया, कैलकुलस के बाद अब आपका ट्रिग्नोमेट्री हो गया, फिर आपकी आती है ज्योमेट्री। क्या आती है? ज्योमेट्री, यानी कि ज्यामिति, ठीक है। अब ज्यामिति में भी आपके अलग अलग टॉपिक हैं, इनके बारे में हम लोग बाद में चर्चा करेंगे। नौवें टॉपिक की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपका कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हो जाती है, निर्देशांक, दोनों में अंतर है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, जिसको हम लोग निर्देशांक ज्यामिति कहते हैं। ग्राफ के द्वारा आप लोग आ, इस क्वेश्चंस को करते हो, निर्देशांकों के द्वारा, कोऑर्डिनेट के द्वारा हम बना करके ऐसे क्वेश्चनों को करते हैं, ठीक है, निर्देशांक ज्यामिति। और अगर हम दसवीं यूनिट की बात करें यहाँ पर, तो हमारा जो दसवां यूनिट होगा वो आपका क्या होगा? डायनेमिक्स, ठीक है। क्लास ट्वेल्थ में आप लोगों ने जरूर पढ़ा होगा ये टॉपिक को, डायनामिक्स यानी कि गति विज्ञान। न्यूटन से रिलेटेड मेथड पे आपके ये ज़्यादातर क्वेश्चंस इस पे कराए जाते हैं, ठीक है, गति विज्ञान। और अगर हम लोग दस ग्यारहवें टॉपिक की बात करें तो ये आपका हो जाएगा वेक्टर एनालिसिस। क्या हो जाएगा? वेक्टर एनालिसिस, ठीक है, जिसको आप लोग सदिश मतलब विश्लेषण या सदिश विश्लेषण के नाम से इसको हम लोग जानते हैं, ठीक है। हिंदी में अगर हम बात करें तो सदिश विश्लेषण के नाम से इसको जानते हैं। और जो हमारा अंतिम टॉपिक है जिसको हम लोग बारहवीं टॉपिक कहते हैं वो स्टैटिस्टिक्स है, स्टैटिस्टिक्स, ठीक है। वो स्टैटिस्टिक्स दूसरी है, वो कॉमर्शियल मैथ की है, ये स्टैटिक्स है। तो स्टैटिस्टिक्स की अगर हम बात करें तो इसको स्थिति विज्ञान कहते हैं। एक गति विज्ञान, दूसरा स्थिति आपका विज्ञान कहा जाएगा ये, ठीक है। डायनेमिक्स गति विज्ञान, स्टैटिस्टिक्स आपकी स्थिति विज्ञान। तो इन बारह टॉपिकों पर हमें आपको अगर तैयारी हम लोग कायदे से कर लेते हैं तो TGT हमें निकालना हमारे लिए आसान हो जाता है। अब आइए शुरुआत करते हैं एकदम स्टार्टिंग से। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि हमारा जो सबसे पहला टॉपिक है वो कौन सा टॉपिक है, अरिथमेटिक टॉपिक है, ठीक है, अरिथमेटिक टॉपिक है। अब अरिथमेटिक की अगर हम बात करें तो इसमें हमें पढ़ना क्या क्या है, ध्यान दीजिए। हमें इसमें जो है आप क्या क्या पढ़ना है, इसमें हमें कार्य तथा समय पढ़ना है, कार्य तथा समय पढ़ना है। इसमें हमें प्रतिशतता पढ़नी है, प्रतिशतता का टॉपिक पढ़ना है। प्रतिशतता की टॉपिक के साथ साथ अगर हम इसमें देखें एकदम डिटेल बाय डिटेल यहाँ पर हम लोग बात करते हैं तो चाल, समय, दूरी, ठीक है, यहाँ पर मैं इंग्लिश में भी लिखता जाता हूँ, वर्क एंड टाइम, प्रतिशतता को परसेंटेज, चाल समय दूरी को हम क्या कहेंगे, चाल समय दूरी को हम लोग यहाँ पर time and distance, time speed and distance, ठीक है, डिस्टेंस ये कहेंगे। आपको एसआई एंड सीआई पढ़ना है, आपको बैंकिंग पढ़नी है, क्योंकि मैंने कहा कि इसमें कुछ कॉमर्शियल मैथमेटिक्स भी आपको पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। चक्रवृद्धि ब्याज, साधारण ब्याज, बैंक कैसे उधार देता है, कैसे ईएमआई लेता है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। और आपको थोड़ी बहुत टैक्सेशन भी यहाँ पर पढ़नी है, ठीक है, टैक्सेशन भी यहाँ पर पढ़नी है, जिसको हिंदी में कराधान कहते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको अरिथमेटिक के अंतर्गत पढ़ना है, ठीक है। अब जरा सा जो हमारा जो ये पहली यूनिट हो गई, पहली यूनिट के अंतर्गत आपका ये टॉपिक है। अगर हम दूसरे यूनिट पर चले तो दूसरा यूनिट यहाँ पर मैंने क्या लिखा था, दूसरा यूनिट जो मैंने लिखा था वो स्टैटिस्टिक्स लिखा था, स्टैटिस्टिक्स। तो S T A T I S T I C S, statistics, ठीक है। इसको हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं? सांख्यिकी के नाम से जानते हैं, ठीक है। और आप लोग जानते होंगे कि ये जो मैथ है ये वाणिज्यिक गणित कहा जाता है इसको, ठीक है। ये वाणिज्यिक गणित के अंतर्गत आता है। इसमें पढ़ना क्या क्या है हमको, हमको इसमें बारंबारता बंटन पढ़ना है, बारंबारता बंटन। अब बारंबारता बंटन क्या होता है? तो बारंबारता बंटन को फ्रीक्वेंसी एंड डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं। क्या कहते हैं? फ्रीक्वेंसी एंड डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। इसके बाद हमें क्या पढ़ना है? आंकड़ों का जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? आंकड़ों का आलेखीय निरूपण। आंकड़ों का डिटेल यहाँ पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं, आंकड़ों का आलेखीय निरूपण, ठीक है। चलिए तीसरे टॉपिक की ओर हम लोग चलते हैं। तीसरा जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा आ, केंद्रीय प्रवृत्ति की मापें। केंद्रीय प्रवृत्ति की मापें, और ये भी अगर देखा जाए तो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है, ठीक है। और जन्म मृत्यु सांख्यिकी, ये सब डाटा पे आधारित प्रश्न होते हैं, ठीक है। सूचकांक, तो ये हम स्टैटिस्टिक्स के अंतर्गत चीज़ों को पढ़ते हैं, डिटेल बाय डिटेल हम लोग इस पे चर्चा करेंगे, ठीक है। ये पूरा का पूरा हम लोगों का क्या है, स्टैटिस्टिक्स का टॉपिक है। चलिए अगले टॉपिक पर हम लोग चलते हैं। अगर स्टैटिस्टिक्स के बाद हमने देखा जाए तो हम लोगों ने किस टॉपिक की चर्चा की थी, हमने अलजेब्रा की चर्चा की थी। जो हमारा थर्ड जो टॉपिक था वो किससे संबंधित था, वो आपका अलजेब्रा यानी कि बीजगणित से संबंधित था। और बीजगणित काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आप लोगों का इसमें मैक्सिमम नंबर आपको यहाँ पर गेन करवाता है, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा इसके बारे में भी समझते हैं। अलजेब्रा यानी कि बीज गणित। चलिए बीजगणित की बात करते हैं। अगर बीजगणित की बात करें तो ये दो पार्टों में मैंने कहा था, ठीक है। जैसे कि आप लोग सर्ड्स, ये छोटे छोटे टॉपिक है लेकिन क्वेश्चन आता है। सर्ड्स माने करणी, हिंदी में इसको क्या कहेंगे? करणी कहेंगे, ठीक है। फिर कौन सा टॉपिक है, अगर बात करें तो पॉलिनॉमियल्स, क्लास टेंथ में आप लोगों ने पढ़ा होगा पॉलिनॉमियल्स। पॉलिनॉमियल्स का मतलब क्या होता है? बहुपद होता है। हिंदी में इसको क्या कहते हैं? बहुपद कहते हैं। फिर अगर बात करें तो एलसीएम एंड एचसीएफ, लघुत्तम समापवर्तक, महत्तम समापवर्तक। एलसीएम एचसीएफ के बाद अगर बात करें तो आपका लीनियर इक्वेशन, ये भी आप लोगों ने क्लास नाइन्थ और टेंथ में पढ़ा होगा, लीनियर इक्वेशन, ठीक है। लीनियर इक्वेशन को हिंदी में रेखीय समीकरण के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। मैंने कहा कि हिंदी और इंग्लिश का कोई बहुत मतलब नहीं है, आपको धीरे धीरे चल करके एक ही उसमें आ जाना है, ठीक है, लेकिन नाम किससे परिचित रहना चाहिए। फिर आ जाता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन। क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हिंदी में क्या कहते हैं? क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हिंदी में कहते हैं द्विघात समीकरण। द्विघात समीकरण, ये भी आपको क्लास नाइन्थ और टेंथ दोनों में मिल जाता है, ठीक है। फिर हम लॉगरिथम्स पढ़ेंगे, जिसको लघुगुणक के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद अगर हम बात करें तो नंबर सिस्टम तो हमें पढ़ना ही पढ़ना है, क्योंकि नाइन टेंथ की जान है ये पूरा नंबर सिस्टम। संख्या पद्धति, संख्या पद्धति के नाम से इसको जानते हैं, ठीक है। फिर आप लोगों को क्रमचय संचय, क्रमचय संचय, क्रमचय संचयन को परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन कहते हैं, ठीक है। द्विपद प्रमेय जिसको बाइनोमियल थ्योरम कहते हैं, क्लास इलेवेंथ में आप लोगों ने पढ़ा होगा बाइनोमियल थ्योरम, ठीक है। और आप ये सारी चीज़ें इसमें पढ़ने वाले हैं। इसके बाद अगर हम देखें तो हमें एपी पढ़ना है, जीपी पढ़ना है, एचपी पढ़ना है, प्रोबेबिलिटी पढ़ना है, ठीक है। क्या पढ़ना है? प्रोबेबिलिटी, जिसको प्रायिकता कहते हो, ठीक है। क्या कहते हो? प्रायिकता, ठीक है। प्रायिकता के बाद आपको क्या पढ़ना है? मैट्रिक्स पढ़ना है, ठीक है, आने ही आने क्वेश्चन है। आपको शारीरिक पढ़ना है जिसको डिटर्मिनेशन कहते हो, डिटर्मिनेशन कहते हो, तो ये सारी की सारी चीज़ें आप लोगों को बीजगणित में आप लोगों को पढ़नी है। तो चलिए इसके आगे की भूमिका को हम लोग देखते हैं। बीजगणित के बाद जो हमने चर्चा किया था वो किस बारे में चर्चा किया था? हमने बात किया था सेट्स एंड ग्रुप थियरी, ठीक है, सेट्स एंड ग्रुप थियरी। तो सेट्स एंड ग्रुप थियरी की अगर बात करें तो इसके अंतर्गत क्या क्या चीज़ें आती हैं? सेट्स एंड ग्रुप थियरी, देखिए इसके अंतर्गत तो पहले set, subset, set subset, algebraic operation, algebraic operation के साथ साथ रिलेशंस, रिलेशन के साथ साथ आपका मैप, मैपिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर अगर बात करें तो आपको पियानोज एक्सियम्स, इन चीज़ों को हमें सेट्स ग्रुप्स थियरी के अंतर्गत पढ़ना है। चलिए अगर हम नेक्स्ट टॉपिक की बात करें जो हमारा नेक्स्ट यूनिट था, तो वहाँ पर मैंने आप लोगों से चर्चा किया था रियल एनालिसिस। रियल एनालिसिस, वास्तविक विश्लेषण जिसको हम लोग कहते हैं। इसके अंतर्गत अगर हम बात करें तो हमें कुछ चीज़ों को जो पढ़ने की ज़रूरत है वो क्या है, कन्वर्जेंट सीरीज, कन्वर्जेंट सीरीज, उसके बाद एक्सियम्स ऑन रियल नंबर्स, ठीक है, ये टॉपिक्स हैं हमारे। और Cauchy theorem, C O U S H Y, Cauchy theorem, divergent series, convergent भी है और डाइवर्जेंट सीरीज, ये आपका रियल एनालिसिस से संबंधित हो गया, ठीक है। और Bolzano Weierstrass theorem, Bolzano Weierstrass theorem, ये आपका रियल एनालिसिस के अंतर्गत हमको पढ़ना है। चलिए अगले टॉपिक की हम बात करते हैं।
अब आ जाते हैं जो सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है और यहाँ से भी प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। ये कौन सा टॉपिक है? कैलकुलस है। तो कैलकुलस में क्या क्या चीज़ें आनी है? कैलकुलस की बात करें तो limits and continuity and continuity, इसके बाद अगर हम बात करें तो डिफ्रेंसिएशन, इंटीग्रेशन, फिर अगर हम यहाँ पर बात करें तो maxima and minima, maxima and minima के बाद अगर हम बात करें तो एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रिटी, फिर अगर हम बात करें तो integration of parts, partial fraction, partial fraction और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप लोगों के इसमें पूछी जाएंगी, ठीक है। जैसे डिफरेंशियस, डिफरेंशियल इक्वेशन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, डिफरेंशियल इक्वेशन, ठीक है। चलिए अब अगर हम नेक्स्ट यूनिट की बात करें तो मैंने आपसे कहा था यहाँ पर जो चर्चा करने वाली चीज़ है वो ट्रिग्नोमेट्री है, काफ़ी मज़ेदार भी है और इंटरेस्टिंग यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। त्रिकोणमिति, ट्रिग्नोमेट्री की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपका जो सबसे पहले है वो टी रेशियो, जिसको ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज कहते हो आप लोग, टी रेशियो। दूसरा अगर हम बात करें तो आइडेंटिटीज़, जो क्लास टेंथ में आप लोगों ने पढ़ा होगा, जिसको हम लोग त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाएं भी कहते हैं, ठीक है, आइडेंटिटीज, ठीक है। और अगर हम बात करें तो टी इक्वेशन, जिसको ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस कहते हो आप लोग, ठीक है। फिर आप लोग structure of triangle, structure of triangle, Hyperbolic function, hyperbolic function, complex number, complex number के साथ साथ आपका height and distance, H E I, height and distance. तो ये चीज़ें आपकी प्रमुखता से पूछी जाती हैं, ठीक है। अच्छा, फिर अगर हम यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक की बात करें, त्रिकोणमिति भी हो गया आपका, कैलकुलस भी हो गया, तो मैंने एक नेक्स्ट यहाँ पर जो हमने बात की थी वो बात की थी ज्योमेट्री के बारे में। और ज्योमेट्री भी दो प्रकार की है, एक ज्योमेट्री है और एक आपकी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। तो पहले ज्योमेट्री के बारे में बात कर लेते हैं। पाइथागोरस थ्योरम, पाइथागोरस थ्योरम के साथ साथ सर्कल, सर्कल के साथ साथ आर्क, कॉर्ड, टेंजेंट, ये सारी चीज़ें, और इससे बहुत प्रश्न आते हैं। फिर अगर हम बात करें तो आपका sectors and segment, sectors and segment, ठीक है, और पार्शियल लाइंस, पार्शियल लाइन, ये आपकी ज्योमेट्री में चीज़ें पूछी जाएंगी। ज्योमेट्री की बात अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमने जो चर्चा किया था, किसका चर्चा किया था? कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो हमें चीज़ें मिल जाएंगी वो स्ट्रेट लाइन, क्लास नाइन्थ में ही पढ़ लिया होगा आप लोगों ने, स्ट्रेट लाइन, फिर पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन, ठीक है, straight line, pair of straight line. इसके बाद अगर हम बात करें तो Cartesian plane, sphere, cone, cylinder, फिर कॉनिक सेक्शन, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो इन सब चीज़ों में हमें पढ़नी है। ठीक है, चलिए अगर अगले टॉपिक की ओर चले तो हमने यहाँ पर जो चर्चा किया था वो डायनेमिक्स की किया था। डायनेमिक्स में हमने बोला था कि आपको पढ़ना क्या है, आपको लीनियर मोशन पढ़ना है, लीनियर मोशन पढ़ना है। और क्या पढ़ना है आपको, आपको प्रोजेक्टाइल मोशन पढ़ना है, प्रोजेक्टाइल मोशन पढ़ना है। और क्या पढ़ना है, वर्क एंड एनर्जी पढ़ना है, और आपको पावर पढ़ना है। ठीक है, तो एक प्रकार से देखा जाए तो फिजिक्स का टॉपिक है जो क्लास टेंथ में आप लोगों को पढ़ना पड़ता है। चलिए अगले टॉपिक की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमने किसकी बात की थी, वेक्टर एनालिसिस की बात की थी। वेक्टर एनालिसिस की बात की थी। वेक्टर एनालिसिस में देखा जाए तो vector component form, vector component form, unit vector, unit vector के बाद डायरेक्शन कोसाइन, डायरेक्शन कोसाइन के बाद scalar product, scalar product, scalar product के बाद अगर देखा जाए तो वेक्टर प्रोडक्ट, स्केलर प्रोडक्ट और vector product, work done and and force, फिर triple product of vector, triple product of vector, ये सारी चीज़ें आपको इसमें पढ़नी है वेक्टर एनालिसिस के अंतर्गत। फिर यहाँ पर जो हमने बातचीत किया था वो स्टैटिस्टिक्स की किया था। तो स्टैटिस्टिक्स में क्या चीज़ है, लामीज थ्योरम है, लामीज थ्योरम के बाद आपका ट्रायंगल थ्योरम है। ट्रायंगल थ्योरम के बाद आपका रिजोल्यूशन ऑफ फोर्स है। रिजोल्यूशन ऑफ फोर्स के बाद आपका इक्विलिब्रियम ऑफ फोर्स है। इक्विलिब्रियम ऑफ फोर्स के बाद आपका सेंटरॉइड है, जिसको आप लोग गुरुत्व केंद्र कहते हो। तो ये आपका स्टैटिस्टिक्स का टॉपिक है। तो यही सारे टॉपिक्स हमें क्या करना है, हमें तैयार करना है और इसी से Related क्वेश्चंस आपके TGT और PGT में आते हैं। तो आशा करता हूं कि सिलेबस आप लोगों को समझ में आया होगा। यहाँ पर मैंने एक एक सिलेबस को टॉपिक वाइज टॉपिक इसलिए लिखा है क्योंकि आपको आसानी से ये चीज़ें समझ में आ जाए। वीडियो को तेज़ धीमा करके आप पूरे टॉपिक को समझ सकते हैं। और अब हम लोग यहाँ पर धीरे धीरे पूरी क्लास की स्टार्ट यहाँ पर धीरे धीरे करेंगे और टॉपिक वाइज टॉपिक पूरे सिलेबस को यहाँ पर डालेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।